नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma ALL HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज सत्ताईस सितंबर 2024 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। विक्रमादित्य सिंह रेलवे बोर्ड के चेयरमैन से मिले विक्रमादित्य सिंह, विधानसभा के पास फ्लाईओवर को हरी झंडी। कैबिनेट मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने दिल्ली में रेलवे बोर्ड के चेयरमैन से मुलाकात की। उन्होंने बताया कि विधानसभा क्षेत्र के पास फ्लाईओवर बनना है, जिसके संबंध में चर्चा हुई। जयराम ठाकुर बोले, अगर यूपी मॉडल अच्छा है तो उसे लागू करने से क्यों डर रही है सुक्खू सरकार। नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने आरोप लगाया कि हिमाचल सरकार कांग्रेस आलाकमान के दबाव में झुक गई है। विधि सम्मत तरीके से की जा रही कार्रवाई को सुक्खू सरकार द्वारा वापस लेना निंदनीय है। एचपी टैट 2024 नवंबर में होगी आठ विषयों की अध्यापक पात्रता परीक्षा, स्कूल शिक्षा बोर्ड ने जारी किया शेड्यूल। हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड आठ विषयों की अध्यापक पात्रता परीक्षा टैट का आयोजन नवंबर में करेगा। इसके लिए अभ्यर्थी 28 सितंबर से 18 अक्टूबर तक आवेदन कर सकेंगे। सामान्य अभ्यर्थियों को 1200 जबकि आरक्षित वर्ग को सात सौ रुपये शुल्क देना होगा। ऊना अजोली मोड़ फ्लाईओवर पर अनियंत्रित होकर रेलिंग से टकराई बस, यात्रियों में मची चीख पुकार। अजोली मोड़ फ्लाईओवर पर उस समय एक बड़ा हादसा होने से टल गया जब सवारियों से भरी एक बस फ्लाईओवर से नीचे गिरने से बच गई। तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के ऊना में अजोली मोड़ फ्लाईओवर पर उस समय एक बड़ा हादसा होने से टल गया जब सवारियों से भरी एक बस फ्लाईओवर से नीचे गिरने से बच गई। जानकारी के अनुसार पंजाब रोडवेज के अधीन चलने वाली बस शिमला से वाया चंडीगढ़ नंगल होते हुए ऊना जा रही थी कि अचानक फ्लाईओवर पर पहुंचते ही बस की ब्रेक का प्रेशर पाइप फट गया। इससे चालक बस से नियंत्रण खो बैठा और बस गलत दिशा में जाकर फ्लाईओवर की रेलिंग से टकराकर रुक गई। प्ले स्टोर से बैंक की ऐप डाउनलोड करते ही खाते से सत्तावन हजार साफ। सिरमौर जिला के राजगढ़ में लोकमित्र केंद्र में काम करने वाली सुमन कुमारी को प्ले स्टोर से बैंक की ऐप डाउनलोड करना महंगा पड़ा पड़ गया और सारी जमा पूंजी शातिर उड़ा ले गया। पीड़ित सुमन कुमारी ने बताया कि उन्होंने बैंक की ऐप डाउनलोड की थी, लेकिन उन्हें पता भी नहीं चला कि उनके खाते से सत्तावन हजार रुपये कब उड़ गए। शिमला दीदो घोटी में दीदो घाटी में एचआरटीसी बस और बाइक में टक्कर, बाइक चालक की मौत। शिमला के दीदो घाटी में शुक्रवार को सड़क दुर्घटना में एक बाइक सवार की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार सुबह करीब 9:45 पर दीदो घाटी में एचआरटीसी बस और बाइक में भिड़ंत हो गई। इस दुर्घटना में मैं बाइक इस दुर्घटना में बाइक सवार गंभीर रूप से घायल हो गया। बस में मौजूद लोगों ने घायल बाइक चालक को आईजीएमसी पहुंचाया व पुलिस को सूचित किया। अस्पताल पहुंचने पर डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। कांगड़ा कलोहा चौक पर तेज रफ्तार ट्रक ने रौंद डाली तीन गाड़ियां, सीसीटीवी में जो है कैद हुआ हादसा। तो दोस्तों ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।